सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस चैनल को और शाथ बेल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुवेचार सी कुछ सिखा कर या दौर भी निकल जाएगा, फिर एक बार और इनसान मुस्कुराईगा मायूस ना हूँ इस बुरे वक्त सी, कल आज है और आज कल हो जाएगा अपने उद्देश में इमंदारी सी, लगे रहना ही सफलता का सबसे बड़ा रहस्य है सही दिशा और शही समय का ज्यान ना होतो, उकता हुआ सूरस भी डुपता हुआ दिखता है आज का पंचांग 4 अक्टूबर 2021 दें शोम मार आश्योन मास के कृष्ण पक्च के त्रयोदर्शिति थी रातरी नौ बच कर पांच मिलट तक रहेगी इसके उपरान पूर्ब फालगूनी नामक नक्षत्र रातरी दो बच कर पैतिस मिलट तक रहेगी इसके उपरान उत्तर फालगूनी नामक नक्षत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहू काल अर्था दिन का सबसे सुप समय सुबह साथ बच कर इंक्यावन मिलट से नौ बच कर उन्निस मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्था दिन का सबसे सुप समय सुबह ग्यारा बच कर बावन मिलट से बारा बच कर उन्तालिस मिलट तक रहेगा आज चेंद्रमा शिह राशी पर संचार करेगी और आज शूरिय कन्या राशी पर रहेंगी कन्या राशी चार अक्टूबर 2021 दें शोम मार आज का दिन कुछ अजीब सा रहेगा कोई ऐसे घटना घट सकते हैं जिसके आपने कभी कलपना भी ना की होगी आप ग्रहों से मिलने वाली उर्शा का ध्यान रखें और यह समझने की कोशिश करें कि वे आपको किस दिसा में ले जाना चाहती हैं जीवन के इस मोड पर आपको सही रास्ता मिलना ही आपका आगे कभविश्य तै करेगा आज घर के किसी वरिष्ट वैक्ति की सला आप के लिए बहुती भाग्योद है दायक रहेगी इसलिए उनकी किसी भी बात के अवहेलना ना करें मेलाओं के लिए दिन बहुती उत्तम फल दायक हैं हर परीस्थिती में उन्हें सामना करने की हिम्मत और साहस रहेगा सेयम रखें और कुछ बातों में अपना नचरिया बदलने की जयरत है किसी वैक्ति से मिल रही आलोशना नकरात्मकता बढ़ा सकती है कोई वैक्ति खुद की निरासा के कारण आपको तंग कर शकता है ऐसे वैक्ति से दूरियां बनाने की कोशिश करें प्रगति की वज़े से आपका उश्या बढ़ेगा वैवाहिक जीवन में कटनाईय मैसूस हो सकती है पैसे से समंधित तकलिफ उत्पन होगी ध्यार रखी भचार में नया निवीश करना चाहते हैं तो कर लीजे समय निरास नहीं करेगा म्यूचुल फंड समंधित परिवर्टन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं जल्दी हाफने की समश्य रह सकती है कभी कभी समंधियों के प्रती नकरात्मक विचारा सकती है अपनी मनों इस्थिती पर काबू रखे समंधों को खराब होने से बच्चाएं साथ है अपनी छमता से ज़्यादा काम करने का असर स्वास पर भी पड़ेगा बात करते हैं लव लाइफ की पती पतनी का एक दुश्य के प्रती सहीयों का आत्मक रवईया आप से समंधों को और अधिक मजबूत करेगा परन्तु प्रेम शमंधों को मधूर बनाये रखने के लिए एक दुश्य पर भरोसा रखना भी जरूरी है आज के दिन पुरानी बातों को दफन करने का भी समय है क्योंकि यह थार्थवादी प्रभाव आपकी जिन्दगी में आएंगे नए शुरुआत सभी मोचे पसंकेद दे रहे हैं आप एक दुश्यों को प्यार करने के लिए अपने प्रतिग्या को ना उन्हें करित करेंगे यह आप ऐसे व्यक्ति से मिल सकते हैं जिससे आपके जीवन में एक नए अध्याई की शुरुआत होगी आपको यह पहशान करने की जिवर्थ है कि कौन से चीज आपको पीछे की तरफ ढखे रही है ताकि आप उसे छोड़ कर आगे की तरफ अपनी नौकरी को ले जा सकी बात करते हैं करियर की संगर्शेवं विचारों की असमानता आप और आपके साथी के बिच विक्सित होने की संभावना है लेकिन आपको अपने विचारों से नहीं हटना है और उसे के साथ रहना है लेकिन आप चिंता ना करें क्योंकि ये इस सिती एक इस थाई मन मुटाओ को जन्म नहीं देगी हाला कि आपके साथी के साथ आपका थोड़ा मन मुटाओ हो शकता है लेकिन जब ये पता चलेगा कि जो आपने किया वहाँ आपने सही सोच कर किया था तो आपको अपने साथी से और अधिक सम्मान मिलेगा बिजने सम्मंधित प्रतिस परधा में आपको बहुत ज़्यादा परशानी का सामना करना पड़ सकता है इस समय प्रतिय गतिविदी पर अपने निजर रखना आवश्यक है आपके सुच बुझ और सही फैसला आपको काफी हद तक परशानी से दूर रखेगा बात करते हैं शेहत की आप पिशले कोई समय से स्वास्त के मामले में काफी सकते दिन शगिया का पालन कर रहे हैं आपको अब इसका अलाब मिलना सुरू हो चाएगा अगर आपने अपने खान पान में कुछ परिवर्टन किया है तो आपको आज इसके कारण अपने स्वास्त में विश्य सुधार दिखाई देगा इसे आपको अपने स्वास्त वर्धक रूटीन पर बरने रहने की प्रिणन मिलेगी आप इन अच्छे नतीजे को देखकर अपनी शारिक वयाम को भी बढ़ाएंगे शौधानिया आशप शंकर भगवान जी और गड़ेश भगवान जी के एक साथ पूछा अर्चना करें शुब रहेगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें